दर्सकों हम आपको इस वीडियो में आगे बताने वाले हैं कि सनीवार के दिन हम ऐसे कौन से कार करें जिससे कि हमारा दिन सुब एवं मंगल में रहें तो आप आज सनीवार के कुछ टिप्स या उपाय या हम कहें टोटका किस तरह के हैं वे आप पूरे ध्यान से सुनेंगे तो आपका दिन सुब एवं मंगल में रहने वाला है तो आज हम सनीवार को क्या खाकर घर से बाहर निकलना चाहिए सनीवार को सुब काम पर जा रहे हैं तो अदरक या घी खाकर निकलने से काम्यावी मिलेगी या आप उड़द भी खाकर के जा सकते हैं घर से क्या खाकर निकलने से मिलेगी हर कारे में सफलता सुब कारियों पर जाने से पहले घर से दही चीनी खाकर निकलें कहते हैं कि इससे आपको हर मैत पूर कार में सफलता मिलती है सनीवार को कौन सी दिसा में नहीं जाना चाहिए जोतिश सास्त्र के नियम के अंसार सनीवार को पूर्व दिसा में यात्रा करने पर दिसासूल लगता है दिसासूल का अर्थ है सम्मंदत दिसा में बादा या कष्ट प्राप्त होना इसलिए सनीवार को पूर्व दिसा में यात्रा नहीं करनी चाहिए सनीवार के दिन क्या नहीं करना चाहिए सराव और मा सहर का सेवन ना करें सनीवार के दिन सराव और मा सहर का सेवन करने से बचें कूंकि आपके जीवन में समश्याओं को आमंतरित करेगा इसके अत्रिक जिन जात्कों की कुंडली में सनी असुब होता है उनके लिए इसे नका सनी को समर्पित होता है, सनी देव हर व्यक्ति को उसके कर्मों के हिसाब से फल देते हैं, इसलिए उन्हें कर्म फल दाता भी कहा जाता है, सनी को प्रसंद करने के लिए लोग उनकी पूजा ब्रत और उपासना करते हैं, सनी की साड़े साती सनी दोस्त से मुक्ति के लिए सनी उत्तम माना गया है सनीवार के दिन काले कपड़े पहनने से स्वास्त रही होता है क्योंकि संइ संभत काका कापी गैरा संबंद सनेबा को काले कपड़े पहनने सने से सनी देव सनी देव को प्रसाद में क्या चड़ता है भगवान सनी देव को भोग में तिल गुड खिचली काले तिल से बनी चीजें और गुलाव जामन का भोग लगाना चाहिए इस बात का विशेश ध्यान रखें कि भोग सात्विक और सुद्धो दार्मिक मानता के अंसार इन चीजों सनी दोस साड़े साथ यो ढईया का बुरा प्रभाव कम होता है सनी देव को प्रसंद करने का मंत्र क्या है सनी देव का मा मंत्र है ओम निलांजन सभाभासम रवी पूत्रम यमा ग्रजम चाया मार्तंड संभूतम तम नमामी सनी श्चरम इस मंत्र का आप कम से कम ग्यारे बा ए हनिए सद्धिभatri और दूसरा मंत्र एए यह और श्री स्रिक्राय नमें यह चोटा सा मंत्र है आप इसका है कमसे कम 108 वारिस सद्धूर करें सबूरा की किरपा का पाने के लिये क्या करना चाहिए ऍटाण को क्या चाहते हैं तो मास पद्धूर मद्रा का सेवन जो कि सनी देव को जब पीड़ा हुई थी तो हनमान जी ने यही तेल लगाया था ध्यान रहे कि जब भी आप सनी देव पर तेल चड़ाएं तो आपकी नजरें उनके च्रणों पर होनी चाहिए ऐसा इसलिए कि क्यों कहा जाता है कि सनी देव से आँखें नहीं मिलानी सनी बार के दिन काली उड़त की दाल दान करना चाहिए सुब माना गया है लेकिन इस दिन काली दाल नहीं खरीदना चाहिए सनी बार को टोटका क्या है सनी बार के दिन का टोटका क्या है सनी बार के दिन सनी यंत्र की पूजा की जाए तो इससे सनी देव की किरपा वरस्ती है सनी देव के बुरे प्रभाव को सांत करने के लिए सनी वार के दिन सनी यंत्र की पूजा करें मा साहार का त्याग करें और अपने सामर्त अंसार गरीमों को दान करें इस दिन काली गाय को उडद की दाल या तिल खिलाएं सनी देव को कौन सी मिठाई पसंद है सनी देव को गुड़ का भोग लगाना अति उत्तम माना जाता है कि गुड़ का भोग लगाने से सनी देव जल्द प्रसन होते हैं और भक्तों को अपना आसिरवा देते हैं सनी देव को गुलाव जावन या मीठी पूरी का भोग लगाना बहुत अच्छा माना गया है सनी देव कोन सा काम नहीं करना चाहिए सनी देव के दिन भूल कर भी किसी कमजोर या मजबूर व्यक्ति का अफमान या दिल नहीं दुखाना चाहिए सनी बार के दिन ऐसा करने पर सनी देव की दृष्टी में आप पाप के भागिदार हो सकते हैं और सनी देव ऐसे ब्यक्ति को घोर दंड देते हैं सनी बार के दिन बाल काटना या नाकून काटना भी वर्जित होता है ऐसा करने से सनी देव नाराज भी हो सकते हैं तो दर्श करता हूं अगर आपको हमारी उपाय अच्छे लगे हों तो अपने मित्रों को और परवारी जनों को सियर करना न भूलें अगर आपने अभी तक हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लें जिससे कि अगले दिन रासी फल का एवं अगले दिन वार से सम्मंदित उपाय वह तोटकों का वीडियो आपको समय से प्राप्त हो सके मैं बिदा लेता हूं रादे रादे जैसरी रादे